जय श्री राम प्रिय भक्तों, आज का टॉपिक है ऐसे व्यक्तियों का कल्याण निश्चित है, एक परसेंट भी संशय नहीं है। गीता में भगवान ने स्वयं बताया है, अगर हम उस बात के ऊपर अमल कर लें तो निश्चित ही हमारा कल्याण होगा। गीता अध्याय दो के श्लोक नंबर इकहत्तर में भगवान कहते हैं, जो पुरुष संपूर्ण कामनाओं को त्याग कर ममता रहित, अहंकार रहित और स्पृहा रहित हुआ विचरता है, वही शांति को प्राप्त होता है। इसका मतलब ये है कि हमारी सारी क्रियाएं स्वार्थ रहित हो, यानी जो भी हम काम करें वो निस्वार्थ भाव से करें। हमारे क्रियाओं में किसी प्रकार का अहंकार, स्वार्थ, ममता और आसक्ति नहीं होनी चाहिए। तब तक वह काम हमें मुक्ति नहीं देने वाला होता। इसी का नाम कर्म योग है। निष्काम भाव आ जाने से यह आध्यात्म विषय का खास साधन बन जाता है। हम यदि यज्ञ, दान, तप, सेवा सकाम भाव से करते हैं तो वे सब राजसी हो जाते हैं। वह धर्म तो है पर सकाम धर्म है, और सकाम धर्म के पालन से कामना की पूर्ति होती है, स्वर्ग आदि मिलते हैं, किंतु उससे कल्याण नहीं होता, व्यक्ति को मुक्ति नहीं मिलती। इसलिए हमें धर्म का पालन भी निष्काम भाव से करना चाहिए। आध्यात्मिक विषय तो स्वरूप से ही निष्काम है, यदि उसमें सकाम भाव हो तो उसका नाम ही आध्यात्म विषय नहीं हो सकता। असली आध्यात्म विषय वही है जिसमें अपने आत्मा और परमात्मा का ज्ञान हो जाए, उससे निश्चय ही व्यक्ति का कल्याण हो जाता है।